हेलो फ्रेंड्स आज अब लोग शुरू करने वाले एंग न्यू टापिक जिसका नाम है एंकोडर चलिए एंकोडर का डेफिनेशन देख लेते हैं एंकोडर is a combinational circuit that converts binary information from टूटूडी पर n input lines to a n output lines encoder जो हे वो फूरा decoder का opposite है तो यहापर क्या होगा यहापर जो input हे वो 2 to the power n number of input होगा और जो output हे वो होगा n number of output सबस्मान लेते हैं n का value अगर 2 है तो यहापर 4 input हो जाएगा and 2 output हो जाएगा तो इसका block diagram देख लेते हैं block diagram block diagram क्या होगा? block diagram जो है वो होगा कि 4 input 4 input होगा e0, e1, e2 and e3 4 input तब क्या हो जाएगा है? 4 is to 2 encoder या फिर 4 into 2 और 2 output हो जाएगा एक हो गया x and एक हो गया y ठीक है न? एसका block diagram है तो चलिए इसका truth table पर देख लेते हैं truth table क्या होगा? truth table तो encoder जो है वो decoder का opposite है तो इसका truth table है truth table क्या होगा? क्योंकि यहापर 4 input है तो 4 input को हम लिखेंगे e0, e1, e2, e3 encoder है इसलिए e से इसका numbering किये बाईसे इसका number दिये e0, e1, e2, e3 इसका है input और जो output है वो होगा x और y ठीक है न? तो यहापर क्या होगा? जब e0 में 1 है और e1 में 0 e2 में 0 और e3 में जब 0 होगा तब यहापर जो output होगा 0, 0 जब यहापर e0, 0 e1, 1 and e2, 0, e3, 0 तब output होगा 0, 1 जब यहापर e0, 0, e1, 0 e2, 1 and e3, 0 तब output होगा 1, 0 जब यहापर e0, 0 e1, 0 e2, 0 and e3, 1 तब output होगा 1, 1 किकि as it is ओई ही सबसे अगर हम लोग देखेंगे किकि 0, 0 का decimal होते है 0 इसलिए e0 में 1 हुआ और 0, 1 का decimal होते है 1 इसलिए e1 में 1 हुआ 1, 0 का decimal होते है 2 इसलिए e2 में 1 हुआ और 1, 1 का decimal होते है 3 इसलिए e3 में 1 हुआ यह होगे इसका truth table encoder का truth table बनुगे अभी इसका circuit diagram हम देखेंगे तो circuit diagram क्या होगा circuit diagram circuit diagram circuit diagram में क्या होगा यहापर हम एचेक करेंगे क्योंकि ए output है मेरा ए output है और ए जो पूरा है यह मेरे input है ठीक है ना तो यह जो output है मतलब x x equals 2 summitions देके इसको लिखा जाता है मतलब किस-किस positions में मेरा 1 हुआ है तो यह 0th positions दे 1, a2, a3 ठीक है ना तो यहापर हम क्या लिखेंगे यह जो 1 है यह 2th positions में 1 है तो यह हो जाएगा 2 ठीक है एसके respective पहले हम कर रहे है इस x output के respective हम कर रहे है एक 2 फिर 3th positions में 1 है तो 2, 3 हो गए एसके respective and y के respective क्या होगा summitions देके लिखेंगे y के respective हो जाएगा 1 and 3 positions में 1 and 3 positions में क्या है? 1 है अभी इसको circuit diagram में plot करेंगे तो circuit diagram क्या हो? तो यहाँ पर 4 input है 4 input के लिए 4 e 0 1 line होगा e 1 1 line होगा e 2 1 line होगा and e 3 1 line होगा ठीक है ना? तो 4 input line होगा 4 input line के लिए यहाँ पर हम देखेंगे x जो output है उसके लिए 2 and 3 में 2 and 3 number line में इसका जो output है वो 1 था तो अभी क्या करेंगे? यह input है मेरा तो यह जो input है यह 2 2 number line and 3 number line इस दोनों को or gate से जोड देंगे फिर यह हो जाएगा x or gate से जोडने का मदलब है क्योंकि or gate plus है तो 1 plus 1 means 1 ही होता है इसलिए or gate से इसको जोड दिये तो x के लिए हो गया ठीक है ना? अभी अभी क्या होगा? y के लिए भी सेम चीज y के लिए क्या होगा? 1 and 3 number जो positions है वहाँ पर 1 है इसलिए यहां से 1 number line को लेंगे और यह 3 number line इस दोनों को और gate से जोड देंगे जोडने के बाद एक क्या होगे? a y ठीक है? so friends circuit diagram के साथ एवा ठूट टेबिल को मिला के देख लेते है सपस्पास माल लेते हैं यह वाला input e 0 मेरा 0 है e 1 मेरा 0 है e 2 मेरा 0 है and e 3 मेरा 1 है तब मेरा output क्या होगा? x होगा 1 and y भी होगा 1 देख लेते हैं e 2 मेरा 0 है तब 0 plus e 3 मेरा 1 है 0 plus 1 और में क्या होते है? 1 ही होते है तब x का value मेरा 1 होगा है फिर e 1 मेरा 0 है and e 3 मेरा 1 है तो 0 plus 1 means और gate मेरा 1 होते है तब देखो य भी मेरा वानी है तब जब मेरा input है 0001 तब मेरा output होगा 1 and 1 बाकि जो तीनो input है ये friends आप घर में trace करके देख लिजिएगा किसे ही हो रहा है कि नहीं तो यहां पर है ये बाला topic खतम हो रहा है Thank you friends